हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे channel get colours with Anu में। आज मैं आपके साथ कुछ ऐसे winter flowering plant शेयर करने वाली हूँ जो कि पूरी विंटर बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग करती है और देखने में भी काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि ये जितने सारे सीड्स हैं उनको मैंने ऑनलाइन ऑर्डर करके मंगाया है और ये मुझे 45 पीसेस रिसीव हुए हैं, जिनमें कि आधे जो है वो ठंडे वाले हैं पौधे और आधे जो है वो गर्मियों में लगने वाले पौधे हैं। तो मैं यहाँ पे सारे पौधे जो सर्दियों वाले हैं उनको लगाने वाली हूँ, क्योंकि ये जो है वो बहुत ही अच्छी क्वालिटी के साथ साथ बहुत ही अच्छी क्वांटिटी में भी मुझे रिसीव हुए हैं। तो चलिए मैं आपको इसके बारे में अच्छे तरीके से आगे वीडियो में बताती हूँ कि कौन से ग्रो हुए हैं और कौन से नहीं ग्रो हुए हैं। फिर बारी आती है सबसे मेन चीज़ की, पोषण के साथ साथ मिट्टी को तैयार करना, जिसमें कि हमारे पौधे अच्छे से ग्रो कर पाए। तो मैं यहाँ पे कोकोपीट का इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि ये बहुत ही लाइट वेट होता है। आप चाहे तो कोकोपीट की जगह पे मिट्टी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें कि कंपोस्ट के साथ साथ थोड़ी सी रेत मिला लें तो वो काफ़ी अच्छे से ग्रो करेगा। तो मैं यहाँ पे कोकोपीट के साथ साथ थोड़ी सी मिला रही हूँ गोबर की खाद, जो कि आप देख पाएँगे। अगर आप कोकोपीट या मिट्टी को इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो धान का भूसा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें कि आप गोबर की खाद मिला करके कोई भी जो बीज है उसको जर्मिनेट कर सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो सॉइल मिक्सचर है वो तैयार हो चुका है सारे ही सीड्स को लगाने के लिए और इनमें अभी हम लगाएँगे सारे ही सीड्स। मैं यहाँ पे लगाने वाली हूँ सीडलिंग ट्रे में सारे ही सीड्स को, क्योंकि बहुत सारी वेराइटीज है तो मैं सारी वेराइटीज को इसमें लगाने वाली हूँ। आप चाहे तो इसकी जगह पे ग्लासेस का भी यूज़ कर सकते हैं, प्लास्टिक वाले, जो कि आप इसको रीयूज कर सकते हैं बार बार। तो ये जो हमारा सीडलिंग ट्रे है, इसको भी हम काफ़ी बार इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि ये जो मटेरियल है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है तो इसको रीयूज़ कर सकते हैं हम काफ़ी बार। और यहाँ पे मैं हर कप्स में चार से पाँच सीड्स लगा रही हूँ, ताकि जो उसकी जड़ें हैं वो फैल पाए अच्छे तरीके से। और मेन बात, अगर आप कप्स में या फिर ग्लास में लगाते हैं अगर किसी भी सीड्स को, तो उसमें ड्रेनेज होल ज़रूर रखें, ताकि ज़्यादा पानी जो है वो उसमें टिके नहीं और वो निकलता चला जाए, ताकि हमारे जो पौधे वो हेल्दी ग्रो कर पाए। और ये जो हमारा सीडलिंग ट्रे है, इसमें मैं पहले से ही बहुत सारे होल्स दिए हुए हैं, तो मैं यहाँ पे सिर्फ़ नॉर्मली सीड्स लगा रही हूँ और उसको अच्छे तरीके से फिर से कवर कर दे रही हूँ। यहाँ पे हम इसी तरीके से सारे ही सीड्स को लगा लेंगे। सीड्स लगाने के बाद उसको कवर करके और पानी दे देंगे और कुछ दिनों के लिए सेमी शेड एरिया में रखेंगे। अगर बहुत धूप में रखते हैं आप तो खराब हो जाएगा। हालाँकि अभी के मौसम पे कभी भी लगा सकते हैं, बस ज़्यादा ओस ना उस पर पड़े तो अच्छे तरीके से वो चल जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं दस दिनों के अंदर का रिज़ल्ट जो है वो काफ़ी अच्छे तरीके से आया है। यहाँ पे पौधे जो है वो काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर चुके हैं। कुछ कुछ पौधे जो है वो जर्मिनेट होकर के ख़राब हो चुके हैं, पर अभी तक जो इतने पौधे हैं वो काफ़ी अच्छे तरीके से टिके हुए हैं और इनको अब कुछ दिनों के बाद रिपॉट कर देंगे ताकि ये अच्छे तरीके से ग्रो कर पाए।
और ये देखिए हमारा डालिया का पौधा, वो तेज़ी से ग्रो करने वाला पौधा है। अगर आपको हमारा आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।